आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मस्त मसालेदार Bhindi Ki Sabji प्याज और हरी मिर्च के साथ, जो कि मेरे घर में तो बहुत पसंद की जाती है और झटपट तैयार भी हो जाती है। इसको तैयार करने में ज़्यादा से ज़्यादा हमें 20 मिनट लगते हैं। नमस्कार, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका आपके स्वाद अनुसार पर। तो चलिए आइए बनाते हैं Bhindi Ki Sabji. भिंडी को सबसे पहले आप अच्छे से खुले पानी में वॉश कर लें। साफ सुथरे किचन टॉवल में, ट्रे में या फिर किसी छन्ने में फैलाकर उसको पंखे के नीचे रख के अच्छे से सुखा लें। ये सबसे पहला ट्रिक है जिससे आपकी भिंडी लेसली नहीं बनती। अगर आपकी भिंडी गीली रह जाएगी तो वो बनाते समय लेसलापन बहुत छोड़ेगी। भिंडी को काटना बहुत ही आसान है। सबसे पहले इसका सर और इसकी टेल कट कर दें। उसके बाद में इसको बीच में से चीरा लगा के दो हिस्सों में काट लें। बस इतना ही आसान है भिंडी काटना। ऐसे ही झटपट आप सारी भिंडी काट लें। अब कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच तेल ले लेंगे। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल इस्तेमाल किया है। आप जिस भी कुकिंग ऑयल में खाना बनाते हैं आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो आप घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा। जीरा हल्का चटकेगा, उसमें हम डालेंगे हींग और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। ये अदरक लहसुन का पेस्ट मैं घर में खुद बनाती हूँ और एक बार बनाने के बाद कई महीने तक ये चल जाता है और इससे मेरा टाइम भी बहुत बचता है। अब इसको अच्छे से भून लेंगे जिससे कि अदरक का और लहसुन का कच्चापन निकल जाए। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधी चम्मच हल्दी और उसको भी हल्का सा भून लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज को सारे मसालों में अच्छे से कोट कर लेंगे। कोट करने के बाद इसमें हम डालेंगे अपनी काटी हुई भिंडी और भिंडी को हिलाते हुए अच्छे से हम चला लेंगे। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और आधा किलो भिंडी ली है। भिंडी को इसी तरह चलाते हुए पाँच से सात मिनट के लिए हम भून लेंगे। फिर उसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इस स्टेज पर हम आठ से दस हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को मैंने बीच में से चीरा लगाया है और फिर उसको भिंडी के साथ पका लिया है। भिंडी में इस तरह से हरी मिर्च डाल के पकाने का एक फ़ायदा होता है, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और वो हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो आप हरी मिर्च को भिंडी के साथ अलग से खा सकते हैं। और इस तरह से भिंडी में अगर हम हरी मिर्च पकाते हैं तो हमें हरी मिर्च में सब्जी के फ्लेवर्स भी मिल जाते हैं। और फिर भिंडी को इसी तरह सात से दस मिनट के लिए भून लेंगे। अब हम भिंडी में डालेंगे एक बड़ा चम्मच सूखा धनिया पाउडर, आधी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च और एक चम्मच मेरा घर का बनाया हुआ सब्जी मसाला। मसालों को आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मसालों को अच्छी तरह से भिंडी में मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम भिंडी को ढक के दो से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। अब हम ढक्कन हटाकर एक बारी भिंडी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर ढककर दो से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाकर भिंडी में हम हरा धनिया डाल देंगे और उसको अच्छे से मिक्स करके दो से पाँच मिनट के लिए दोबारा ढककर पका लेंगे। अब ढक्कन हटा के देखेंगे कि भिंडी की क्या कंडीशन है। लीजिए, हमारी भिंडी बनकर तैयार है। वाह, भिंडी देखने में कितनी माउथ वाटरिंग लग रही है और इसकी खुशबू तो गजब, मज़ा ही आ गया। भिंडी को हम गर्मा गर्म रोटी, रायते और सलाद के साथ सर्व करेंगे। भिंडी और भी कई तरह से पकाई जाती है। मैं जल्द ही आपके लिए वो रेसिपीज़ भी लेकर आऊँगी। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको भिंडी की कौन सी रेसिपी पसंद है। ऐसे ही यमी डिशेस की रेसिपी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thank you.